Welcome to mom's kitchen. आज हम लोग बनाने जा रहे हैं सीज़न की आई हुई सब्जी आलू मटर गोभी। चलिए इसके लिए जो सामग्री हम लोगों को चाहिए वो देख लेते हैं। सबसे पहले आप ले लें मस्टर्ड ऑयल, सरसों तेल। साथ में गोभी छोटे छोटे टुकड़े में आप काट लें, ऐसे छोटे छोटे टुकड़े में आप काट लें। आलू को भी इसी तरह से आप छोटे छोटे टुकड़े में डाइस पे काटें, ज़्यादा मोटा मत करें। आपको चाहिए जो सीज़न में हरी मटर आती है वो हरी मटर, और साथ में धनिया पत्ती, नमक, हल्दी, दो चार आपको हरी मिर्च की आवश्यकता है, टमाटर छोटे छोटे टुकड़े में कटे हुए और जीरा। चलिए बनाना। सबसे पहले आप कढ़ाई बिठा लें और उसमें डाल लें सरसों का तेल। तेल को गर्म होने दें। आप देख सकते हैं तेल गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम लोग डालेंगे जीरा। जीरा अच्छे से क्रैकल कर लेगा। उसके बाद हम लोग इसमें डाल लेंगे जो गोभी हम लोगों ने काट के धो के रखा है। अब इसमें आगे डाल लें जो आलू हम लोगों ने काट के रखा है वो आलू, और इसको अच्छे से मिला दें। अब इसको चलाते हुए 2-4 मिनट हम लोग भून लेंगे। चलिए देख सकते हैं 2 मिनट हो गए हैं, हल्का सा ये भुना गया है। अब इसमें हम लोग डाल लेंगे जो हम लोगों ने हरी मटर रखा हुआ है वो हरी मटर, साथ में जो टमाटर पीसेस करके रखे हैं वो टमाटर। इसमें हम लोग ऐड कर लेंगे सॉल्ट आपके स्वाद के अनुसार और हल्दी, टर्मरिक पाउडर। अब हल्दी और नमक सब डाल दिए हैं और इसको थोड़ा सा मिला लें। अब इसी बीच हम लोग हरी मिर्च को भी काट लेते हैं और हरी मिर्च को इस तरह से बारीक काट के हम लोग सब्जी में डाल लेंगे। और इसमें हरी मिर्च भी आप डाल लें और इसको अच्छे से मिला लें।
और पूरी सब्जी को चलाते हुए इसको हम लोग को अच्छे से भूनना है। आप देख सकते हैं सब्जियां एक तरफ अच्छे से फ्राई हो रही है। इसी तरह से आप इसको घुमाते हुए फिर से पलट दीजिए और थोड़ी देर के लिए फिर से इसको ढक के आप गैस की जो स्टीम है उसको थोड़ा सा फ्लेम को आप सिम कर दें और इसी तरह से आप बार बार इसको पलटा पलटा के कुक करें। चलिए, आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से फ्राई हो गया है और आप चाहें तो इस स्टेज पे आप दबा के देख लें, एक आलू को काट के देख लें। देखिए आलू पूरी अच्छे से पक चुकी है, मेरी गोभी भी बहुत अच्छे से पक गई है। आप इस तरह से काट के इसको देख लें तो ये डन है। अब इस स्टेज पे हम लोग इसमें मिलाएंगे जो फ्रेश धनिया पत्ती हम लोगों ने काट के रखा है वो धनिया पत्ती, और इसको मिला लेंगे और मनचाहे बर्तन पे निकाल के इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे रोटी पराठे के साथ या फिर गरम गरम राइस दाल चावल के साथ।
लीजिए।
इसको आप निकाल लीजिए और गर्मा गर्म परोसिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ में जो भी नए विजिटर्स हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आगे के जो वीडियोस हैं वो आपको मिलते रहें। Thank you for watching.